Welcome to Chart Traders. आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि आप Shoonya api से आप मल्टी सेशन कैसे क्रिएट कर सकते हो Finvasia में। सो, पहले हम प्रॉब्लम अंडरस्टैंड करते हैं। नॉर्मली आप कंसिडर कीजिए ये आपका एक अल्गो वन है, मल्टी सेशन वन, ठीक है, और ये जो मल्टी सेशन टू है वो आपका अल्गो है, ठीक है। सो आप अगर मैं यहाँ पे आप सिंपल ये लॉगिन का कोड है, आपको पता है जो हमने अब तक डिस्कस किया है, ये लॉगिन का कोड है। मैंने यहाँ पे क्या किया, लॉगिन फंक्शन को कॉल किया है और टोकन 22, मोस्टली ये एसीसी स्टॉक है, ठीक है, जिसका टोकन 22 है। हम क्या कर रहे हैं, सिंपली ये स्टॉक का हम क्या कर रहे हैं, गेट कोट्स, उसका गेट कोट्स निकाल रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे हमने एक्सचेंज पास किया है, टोकन पास किया है और यहाँ पे उसको मैंने प्रिंट करवाया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे आप देख सकते हो स्लीप दी, स्लीप दिया है टू मिली सेकंड का। सो ये कंटिन्यूस वाइल लूप में है, तो कंटिन्यूस वो प्रिंट करता रहेगा। एसीसी स्टॉक का गेट कोट्स जो रिटर्न करेगा वो यहाँ पे प्रिंट होगा। Same way second same algo है, मैंने वापस यहाँ पे लॉगिन जनरेट किया है, यहाँ पे लॉगिन किया है, सेम मैंने 22 का यहाँ पे डेटा फैच किया। अगर कोई भी स्टॉक हो, कोई भी टोकन हो, बट मैंने यहाँ पे सिंपली सेम स्टॉक लिया है। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, वापस एक अनदर कंसोल करूँगा, दोनों अल्गो को मैं रन करूँगा, न्यू कंसोल विद डिफॉल्ट, ठीक है। सो हम कंसोल वन में पहले हम रन करते हैं मल्टी सेशन वन, ठीक है। सो आप यहाँ पे देख सकते हो, you can ignore this error, but अब वो कंटिन्यूसली प्रिंट करेगा। ये देखो, आप देख सकते हो ये प्रिंट, सॉरी, ओके, आप देख सकते हो ये है पूरी एसीसी लिमिटेड का पूरा जो गेट कोड से आपको रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। हमने ऑलरेडी स्टडी किया है। अब मैं यहाँ पे कंसोल टू में आप देख सकते हो मल्टी सेशन टू में रन करूंगा, ठीक है। सो अब यहाँ पे प्रॉब्लम क्या होगा, देखो ऐसे ही यहाँ पे टू में स्टार्ट होगा, ओके, देखो यहाँ पे वापस डेटा स्टार्ट आना आ, स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे देखो अब आउट आपको ओल्ड जो था उसमें आपको आउटपुट क्या मिलेगा, नन, मतलब कि वो स्टॉप हो गया, वो आपका सेशन डिस्ट्रॉय हो जा रहा है। मल्टी सेशन हम क्रिएट नहीं कर सकते क्योंकि मैंने यहाँ पे देखो लॉगिन जनरेट किया है मल्टी सेशन वन में, फिर वापस मैंने यहाँ पे मल्टी सेशन टू में अगेन लॉगिन किया है, तो वो सेशन टू सेशन डिस्ट्रॉय हो जा रहा है, ठीक है। सो इसको हम आज सॉल्व करेंगे कि आप कैसे मल्टी सेशन और दो स्ट्रेटेजी आप एग्जीक्यूट कर सकते हो पैरेलली, ओके। सो उसके लिए हम क्या करेंगे, एक फ्लो डिसाइन फ्लो डिसाइड करेंगे, बट इसको अभी मैं स्टॉप कर रहा हूँ दोनों को और मैं इसको रिस्टार्ट कर रहा हूँ कर्नल को, ठीक है। अगेन यहाँ पे कंसोल टू को मैंने स्टॉप किया है और मैंने यहाँ पे रिस्टार्ट किया है। तो ये प्रॉब्लम को हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं वो देखेंगे। सो नॉर्मली मैंने यहाँ पे क्या किया है, एक सेशन जनरेशन की एक फाइल बनाई है जिसमें मैंने पूरा लॉगिन का सिर्फ कोड रखा है, ठीक है, बट उसमें मैंने माइनर मॉडिफाई किया है। पहले हम एक बार उसको रन करते हैं, ठीक है। आप किसी भी सेशन को अगर आपको यहाँ पे आप देख सकते हो ये रिस्पॉन्स है, तो मुझे सेट मुझे सेशन सेट करने के लिए इम्पोर्टेंट है एस यूजर टोकन।
ठीक है, अगर ये टोकन से हम सेशन सेट करेंगे, ठीक है, सो आप मल्टी सेशन आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। ओके, सो हम यहाँ पे देखेंगे मैंने क्या किया है, यहाँ पे बस ये जो रिस्पॉन्स आया है, ओके रिस्पॉन्स, उसमें से मैंने फैच किया है एस यूजर टोकन। ओके, और उसको मैंने फाइल में राइट किया है। फाइल का नाम क्या है, session underscore token dot T X T. Okay, write mode में है और मैंने यहाँ पे ये सिर्फ एक वैल्यू मैंने फाइल में राइट की है, रिसोर्स एस यूजर टोकन, जो रिस्पॉन्स आया है। ठीक है, रिस्पॉन्स में आप देख सकते हो यहाँ पे एक टोकन है एस यूजर टोकन, तो मैंने उसको सिर्फ फाइल में क्या किया है, राइट किया है। ओके, अब हम क्या करेंगे, हमारा जो ये जो अल्गो है मल्टी सेशन वन और मल्टी सेशन टू, आप इसको अल्गो कंसिडर कर सकते हो। तो यहाँ पे हम माइनर मॉडिफाई करेंगे। हम क्या करेंगे, हम जो लॉगिन करते थे हम लॉगिन नहीं करेंगे अब। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, सिंपली वो session dot T X T file read करेंगे। ठीक है, तो हमें ये एस यूजर टोकन हमें मिल जाएगा। ठीक है, जो हम यहाँ पे सेशन टोकन में स्टोर कर रहे हैं, और उसको मैंने सेट सेशन किया है जिसमें तीन आर्ग्यूमेंट है, यूजर, पासवर्ड और आपका सेशन टोकन। ओके, सो मतलब कि ये एस यूजर टोकन से एक बार आपको मॉर्निंग में ये रन करना है सेशन जनरेशन, तो आपका ये एस यूजर टोकन फाइल में राइट हो गया। अब ये टोकन से आप मल्टी सेशन क्रिएट कर सकते हो, तो आपको लॉगिन नहीं करना, आपको क्या करना है, सेट सेशन करना है। ठीक है, सो सेट सेशन में आपको तीन आर्ग्यूमेंट चाहिए, यूजर, पासवर्ड आप और हमने जो सेशन टोकन जनरेट किया है वो। सेम वे आप यहाँ पे देख सकते हो, इसको भी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे हमने जो रिसोर्स लॉगिन कर रहे हैं उसको मैं क्या कर रहा हूँ, कमेंट कर रहा हूँ, और सिंपली हम क्या करेंगे, फाइल रीड करेंगे और ये आपका सेशन सेट कर रहे हैं। ओके, सो यहाँ पे ऑलरेडी सेशन जनरेट हो गया है, लेकिन मैं वापस एक बार रन करता हूँ दिखाने के लिए। ओके, तो यहाँ पे मैंने रन किया, ये आपका सेट आप एस यूजर टोकन आपका आ गया। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, अगेन कंसोल वन में हम पहली स्ट्रेटेजी रन करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखो आपको गेट कोट्स कंटिन्यूस मिलता रहेगा, जस्ट वेट। ओके, अब लोड हो रहा है। ओके, सो आपको ये देख सकते हैं आपका ये एसीसी लिमिट का आपको कोट्स मिल रहा है। सेम वे मैं वापस दूसरे कंसोल में सेशन टू दूसरा अल्गो रन करूंगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखो जैसे ही आपको यहाँ पे आप देख सकते हो एसीसी का आपको यहाँ पे भी डेटा मिल रहा है और यहाँ पे कंसोल वन में भी वो परफेक्ट वर्क कर रहा है। टेन फोर्टी टू एटीन आप यहाँ पे देख सकते हो, ten forty two twenty two. Okay, so दोनों पैरेलली रन हो रहा है। ओके, सो आप, आप क्या कर सकते हो, सेट सेशन से अगर आपको सेम अकाउंट में मल्टीपल स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट करनी हो, ठीक है, सो आप ये कंसेप्ट यूज कर सकते हो। सुबह मॉर्निंग में आपको सिर्फ एक बार टोकन जनरेट करना है ये फाइल से और वो टोकन को आपको रीड करना है और सेट सेशन करना है। ओके, सो ये आपको इम्पोर्टेंट एक स्ट्रक्चर में एक वेरिएबल है एस यूजर टोकन, जिसका इम्पोर्टेंस हमने इस वीडियो में देखा और जिससे आप क्या कर सकते हो, मल्टी सेशन क्रिएट कर सकते हो अगर आपको मल्टीपल स्ट्रेटेजी एग्जीक्यूट करनी है सेम Finvasia अकाउंट में सेम टाइम पे।